नमस्कार दोस्तों जैमातादीद आप सुभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हैं आपका अपना योट्यूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं आपके राश्री के देनिक राश्रीफल के बारे में जो कि हर आश्रिवल आपके चंद राश्रिव पर आधारी थे इस समय आपका बिजनुश करियर कैसा रहेगा लव लाइफ कैसी रहेगी और स्वास्थे की महत्पूंट जानकारी हम आपको देंगे साथ ही विडियो के अंत में एक सट्टिक उपाय दिये गए हैं जिन्हें जानकर आप इस दिन को और भी जादा खास और बहतर बना शकेंगे तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें शाथ ही बेल आइकन को प्रेश करके और पर सेलेक्ट कर लें आपकी राशी से जुड़ी श्रभी महत पौन जानकारियां आप तक सब से पहले पहुँच सके तो आए इस वीडियो को प्रारंब करती हैं उससे पहरे जो भी भक्त वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जैज सिरीहरी लिखेगा उन्हें भगवान श्रीहरी का सीधा अश्रभात प्राप्त होगा तो आए इस वीडियो को प्रारंब करती हैं लेकिन उससे पहले बात कर लेती ही आज के पंचांग के बारे में 21 अक्टूबर 2021 गुरुभार का दिन है और कार्तिक माश के क्रिश्न पक्ष की प्रती पदाती थी है नक्षट की बात करें तो आज सुविनी नामक नक्षट रहे और योग रहेगा बजर नामक योग चंद्रमा की जो इस्तिती है वह रहेगा मेश राशी में आज का सुब समय यानि अभिजित मोर्द की बात करें तो सुभाई 11 बज़ कर 48 मिनट से 12 बज़ कर 34 मिनट तक रहेगा यहां समय में किसी भी प्रकार की नए और सुब कारी के सुबात बिलकुल कर सकती हैं आज का अशुब समय यानि राहू काल की बात करें तो सुभा दो पहर एक बज़ कर 36 मिनट से 13 बज़ कर 1 मिनट तक रहेगा यहां समय में किसी भी प्रकार की नए और सुब कारी करने से बचिएगा क्योंकि यहां समय अशुब माना जाता है चली बात करते हैं आज का देनिक राशिफल यह समय घर के बड़े बुजर्बों का शनिह और आशिरवात आज आपके उपर बना रहेगा देखें उनके आशिरवात से आज आज आपको सभी कामों में सफलता ही मिलेगी अगर आप कुछ नया करने की सोच बिचार कर रहे हैं तो किसी एक्सपर्ट व्यक्ति की सलह लेकर ही कोई कारी करें तो आपके लिए च्छा रहेगा और नुक्सान होने से बचा जा सकता है इस समय किसी जरुवत मंद की मदद करने से मन में खुशी रहेगी और अपने वशूलों और सिद्धान्थों के साथ किसी भी तरह का समझोता ना करना आपको मजबूत बना कर रखेगा इसके उपरांत आपके जो समय होंगी हर समय भाईयों के साथ शंबंध मधूर बना कर रखें क्योंकि किसी प्रकार की कहा सुनी बात बिवात होने की संभावनाएं नजर आ रही है इसलिए आज आज आप जितना होशके शंभल कर रहें सतर कर रहें विद्यार्थी का ध्यान अपनी पढ़ाई से भटक कर व्यार्थ के कारियों में भी लग रहा है जिससे कौर्श पूरा करने में दिक्कत आएगी इस समय कानूनी मामले आपके उलज सकती है इसलिए कोट कचहरी के कामोशी आजब जितना होशके दूरी बनाके रखें तो आपके लिए और भी ज्यादा अच्छा रहेगा बैपसाय की बात करते हैं यह समय कारिक छेत्र में अधिक ध्यान देने की अबश्रता है अधिक से अधिक ध्यान देने की जरूरत है आपको बता दे शतर्क होकर कोई भी कारिकरी बीना सोचे समझे कहीं पर भी आजब निवेश ना करें अनिता दिकत होगा और यह समय करंचारियों की वज़े से कुछ मन माशिक तनाव भी रहेगा नौकरी पैशा लोगों के लिए भी थोड़ा आपसी मतभेत और गलत फेहमिया इस समय पैदा होगी लेकिन आप अपने बल बुत्ते पर इस्तियों को संभाल लेंगे और किसी प्रकार के दिकत इस समय आपको नहीं होगी जराशे भी लापरवाही करेंगे तो बड़ा दिकत हो शकता है लेकिन आज आप शत्रक रहें समभल कर रहें लव लाइफ की बात करते हैं समय लव लाइफ के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है बहुत अच्छा है परिवारी कोबाता वरंड एकदम खुशनुमा बना रहेगा और एक दुसरे के जादा से जादा शम्मे वैतित करेंगे और एक दुसरे का ख्यान आजाब रखवाएंगे देखिए परिवार के साथ मनोरंजन और आमुद परमुद में भी आज आप का समय वैतित होगा और शेहत की बात करें तो शेहत आज आप की बहुत बढ़ियां रहेगी उत्तम रहेगा और किसी भी प्रकार की चिंता ना करी और किसी के साथ बेवज़ा बात चीत करने सी अज आज आप बचेगा अन्य था आज दोखे की सिकार भी आज आज आप बन सकती है अंश्री चीजहों से आज आप जितना होशा के दूरी बना के रखिएगा फाइदे के गर बात करें तो आज आपका मन प्रसन रहेगा और शरकारी कामों में आ रही रुकावठी आज आपकी दूर होंगे किसी प्रकार की बाधाओं से आज आपको छोटकारा मिलेगी इस समय शंतान से जुड़े सुब समाचार भी आपको मिलेगी नुक्सान के गर बात करें तो किसी की भी बुराई ना करें और बुराई ना ही सुनें और माता की स्वास्थी को लेकर आज आपकी चिंता रहेगी और खर्च भी आज आपका जाद होगा सोच समझ कर खर्च किजिएगा और फिजूल खर्चे से बचिएगा उपाय की दरबात करें तो ब्रहमन को वस्त्र और भोजन का दान करी आजाप का शुबरंग येलो कलर है भागशाली अंक आजाप का दो है